हरिओम, Yog Shiksha के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी का बहुत बहुत आभार। आज हमारे 100 सब्सक्राइबर पूरे हो गए, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ आज का QUIZ आप लोगों ने अटेम्प्ट करके आया होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, तैत्तिरीय आरण्यक के किस प्रपाठक को हम लोग शिक्षावल्ली कहते हैं? अगर हम लोग वेदों की रचना को देखें तो हर वेद के चार भाग है ना, कौन कौन से? सबसे पहले संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। अगर बात करें यजुर्वेद की तो यजुर्वेद को हम लोग दो भागों में बांटते हैं, एक कृष्ण यजुर्वेद और एक शुक्ल यजुर्वेद। कृष्ण यजुर्वेद के फिर चार भाग होंगे ना, हर एक के संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। तो हर वेद के अपने अपने आरण्यक ग्रंथ हैं। जैसे कि अगर बात करें ऋग्वेद की तो ऋग्वेद के एक ऐतरेय आरण्यक और दूसरा कौशिक की या संखायन आरण्यक ग्रंथ है। सामवेद के आरण्यक ग्रंथ की बात करें तो तलवकार जैमिनी या फिर छांदोग्य आरण्यक, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद, ये दो हमारे यजुर्वेद के आरण्यक ग्रंथ हैं। अगर बात करें शुक्ल यजुर्वेद की तो बृहदारण्यक, कृष्ण यजुर्वेद की बात करें तो तैत्तिरीय आरण्यक और मैत्रायणी आरण्यक। अथर्ववेद का कोई आरण्यक ग्रंथ नहीं है, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अगर बात करें ऋग्वेद के संहिता ग्रंथ की तो वहां पे हम लोग क्या देखते हैं, दस मंडल है ना, और दस मंडल में पचासी अनुवाक हैं। इन पचासी अनुवाक में दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और इस सूक्तों में कुल मिलाकर दस हजार पाँच सौ बावन मंत्रों की संख्या है। ठीक उसी तरीके से अगर तैत्तिरीय आरण्यक की बात करें तो यहाँ पे चैप्टर्स को प्रपाठक बोला गया है। तो तैत्तिरीय आरण्यक में कुल दस प्रपाठक हैं, जिसमें कि सात, आठ, नौ ये तीन को मिलाकर हम लोग तैत्तिरीय उपनिषद कहते हैं। तो आइए इसको थोड़ा और अच्छे से देख लेते हैं। सात, आठ, नौ इनको मिला के हम लोग क्या कहते हैं, इसको तैत्तिरीय उपनिषद। अब अगर बात करें सातवें प्रपाठक को तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, शिक्षा वल्ली, आठवें को ब्रह्मानंद वल्ली और नववें को भृगु वल्ली। दसवें प्रपाठक को हम लोग महानारायणोपनिषद से या फिर नारायणो उपनिषद कहते हैं। और अगर केवल इन दोनों को मिला दिया जाए, ब्रह्मानंद वल्ली और भृगुवल्ली को, तो इन दोनों को हम लोग मिला के वारुणी विद्या या वारुणी उपनिषद भी कहते हैं। आपको यह बिल्कुल पता होना चाहिए। आगे चलते हैं हम लोग। इस प्रश्न का आपको जवाब मिल गया होगा कि किस प्रपाठक को हम लोग शिक्षावल्ली कहते हैं, सातवें प्रपाठक को शिक्षावल्ली कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, पंच संहिताओं का वर्णन किस ग्रंथ में है? अब अगर बात करें तैत्तिरीय उपनिषद की तो शिक्षावल्ली ब्रह्मानंद वल्ली और भृगुवल्ली। शिक्षा वल्ली के अंतर्गत हम लोग पाँच संहिताओं को पढ़ते हैं। तो यहाँ तो हमारा उत्तर मिल गया कि तैत्तिरीय उपनिषद में हम लोग पाँच संहिताओं के बारे में पढ़ते हैं। अब इन पाँच संहिताओं की चर्चा करें तो ये पाँच संहिता कौन कौन से हैं, इनको देख लेते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, अधिलोक, अधिज्योतिष, अधिविद्या, अधिप्रजा और अध्यात्म। तो ये पाँच हमारे महासंहिता हैं। कौन कौन से? तो यहाँ पे मैंने इसे लिख दिया है कि महासंहिता कौन कौन से हैं? अधिलोक, अधिज्योति, अधिविद्या, अधिप्रजा और अध्यात्म। आगे श्लोक को हम लोग देखते हैं कि ता महासंहिता इत्याक्षते, ये पाँच हमारे महासंहिता है। अब अगर बात करें कि अथ अधिलोकम, तो पृथ्वी क्या है? पूर्व रूप, देव क्या है? उत्तर रूप, आकाश क्या है? संधि, वायु क्या है? यहाँ पे संधान है, इसको याद रखिएगा। तो हमने वायु को यहाँ पे संधान कह दिया। यहाँ पे देखिए इनमें से कौन पंच संहिताओं में शामिल नहीं है? तो अधि आदित्य करके हमें नहीं मिला था। अधिलोक है, अधिज्योति है, अधिप्रजा, अध्यात्म और अधिविद्या था ना, अधिविद्या। अत अधिज्योतिष, इसको देखेंगे तो अधिज्योतिष अग्नि आपका क्या है? पूर्व रूप, आदित्य उत्तर रूप, आप संधि और वैद्युत संधान। मैंने यहाँ पे लिख दिया है अग्नि पूर्व रूप, आदित्य उत्तर रूप, आप संधि और वैद्युत या विद्युत क्या है हमारा संधान है। अब अगर बात करें अथ विद्या की तो आचार्य क्या है? पूर्व रूप, अंतेवास्यु क्या है हमारा उत्तर रूप, इसको हम लोग डिसाइपल या शिष्य बोलेंगे। प्रवचन क्या है हमारा? संधान, और विद्या क्या है? संधि। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया आचार्य क्या है? पूर्व रूप, शिष्य उत्तर रूप, विद्या संधि और प्रवचन संधान। ठीक उसी तरह दो और महासंहिता अधिप्रजा और अध्यात्म के लिए माता पूर्व रूप है, पिता उत्तर रूप, संधि प्रजा और संधान प्रजनन है। उसी तरह अध्यात्म के लिए अध हनु मतलब नीचे का जबड़ा पूर्व रूप है, उत्तर हनु ऊपर का जबड़ा उत्तर रूप है, वाक हमारा संधि है और जिह्वा संधान है। आशा करता हूं आपको यहाँ तक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आप श्लोक को पढ़िएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन उत्तर रूप है? अगर बात करें अग्नि की तो यह क्या था? अधिज्योतिष का पूर्व रूप था ना, अधिज्योतिष का पूर्व रूप अग्नि था। बात करें आदित्य की तो आदित्य क्या था हमारा? आदित्य उत्तर रूप किसका था? अधिज्योतिष का। तो हमारा उत्तर तो आदित्य हो जाएगा। आप क्या था? आप संधि था। किसका?
अधि ज्योतिष का। विद्युत क्या था? तो विद्युत संधान था ना हमारा अधि ज्योतिष का। तो इनमें से उत्तर रूप क्या हो गया हमारा? आदित्य। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन संधान नहीं है? अगर आप उस चार्ट को देखेंगे तो आपको पता चलेगा वाक हमारा संधान नहीं है। वाक क्या है? अध्यात्म महासंहिता का संधि रूप है। तो यह इसका उत्तर वाक हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तैत्तिरीय उपनिषद के अनुसार कुल व्यार्थियां की संख्या कितनी है? अब देखिए, व्यार्थियां किसको बोलते हैं? भू, भुव, स्व, यह तीन व्यार्थियां हैं और चौथी व्यार्थियां मह है। इसको किसने जाना सबसे पहले? तो इसको महाचमस के पुत्र ने जाना। किसको? मह व्यार्थी को। और मह व्यार्थी क्या है? मह इति तद ब्रह्मम सह आत्मा। यही क्या है? ब्रह्म है। यही क्या है? आत्मा है। तो यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा कि कौन सी व्यार्थी ब्रह्म है या फिर आत्मा है, तो आपका उत्तर मह हो जाएगा। लेकिन कुल व्यार्थियां की संख्या पूछी गई है तो हमारा उत्तर चार हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर इन चार व्यार्थियों को बहुत अच्छे से देखेंगे। तो भू क्या है? अयम लोक है। यह जो लोक है यह क्या है? भू। भुव क्या है? इति अंतरिक्षम। स्व क्या है? स्वर्गलोक। और मह क्या है? आदित्य लोक। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया यह जगत भू, भुव, अंतरिक्ष, स्व, स्वर्ग और आदित्य मह। आगे बोला गया भू को अग्नि बोलेंगे, भुव को वायु, स्व को आदित्य और मह को चंद्रमा। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर अग्नि, वायु, आदित्य, चंद्रमा बोला गया तो इस तरीके से इसको आपको कैटेगराइज करना है। और अगर लोक के बारे में पूछा गया तो यह जगत, अयम जगत, अंतरिक्ष, स्वर्ग और आदित्य हो जाएगा। भू क्या है? ऋच है, मतलब ऋग्वेद है। भुव क्या है? सामवेद। स्व क्या है? यजुर्वेद। और मह क्या है? ब्रह्म। तो याद रखिएगा, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और ब्रह्म। प्राण के अकॉर्डिंग बताया गया है। तो भू क्या है हमारा? प्राण है। भुव अपान, स्व व्यान और मह क्या है? इत्य अन्नम। तो आपको यह याद रखना है कि मह व्यार्थी के अंतर्गत अन्न आता है। तो भू प्राण, भुव अपान, स्व व्यान और मह अन्न। तो यहाँ पे उदान और समान की चर्चा देखने को नहीं मिलती है। तो आपसे यह भी पूछा जाएगा कौन से प्राणों की चर्चा व्यार्थियां के अंतर्गत देखने को नहीं मिलती है, तो आपको इस तरीके से यह पता होना चाहिए। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, स्व का संबंध किस वेद से है? अगर आप उस चार्ट में देखेंगे तो स्व का संबंध यजुर्वेद से है, तो आपका उत्तर यजुर्वेद हो जाएगा। अगला प्रश्न, वायु का संबंध किससे है? तो वायु का संबंध आप यहाँ देखिएगा तो भुव से है ना, तो आपका उत्तर भुव हो जाएगा। आपको केवल उस चार्ट को अच्छे से याद कर लेना है। आगे देखते हैं, इसका मानना है कि स्वाध्याय और प्रवचन ही आवश्यक है। जब आप इस श्लोक में देखेंगे तो सत्यवाचा का क्या मानना है? सत्यम इति सत्यवाचा, मतलब सत्य ही आवश्यक है। तपोनित्य का क्या मानना है?
तप इति तप ही आवश्यक है। स्वाध्याय प्रवचन एवेति नाको मुदगल। तो नाक ऋषि का क्या मानना है? यह मुदगल के पुत्र हैं, आप इसको याद रखिएगा। तो इनका क्या मानना है? स्वाध्याय और प्रवचन ही आवश्यक है। तो ये इनका नाक ऋषि का मानना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव किस उपनिषद का सुप्रसिद्ध वाक्य है? तो आपका यह सीधा सीधा उत्तर तैत्तिरीय उपनिषद हो जाएगा। अगर इस क्वेश्चन को घुमा के पूछा जाए कि किस वल्ली के अंतर्गत है, शिक्षा, ब्रह्मानंद वल्ली और भृगुवल्ली, आप हमें कमेंट करके बताएं कि यह किस वल्ली के अंतर्गत आता है यह श्लोक। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें जो आपके साथ नेट और जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं। Thank you, thanks for watching.